आलू फूल गोबी की सब्जी जो हम सादी में खाना बहुत पसंद करते हैं अगर वही रेसिपी हम घर में और बहुत ही आसान तरीके से बना करके तयार करें तो आज मैं आप सब के लिए लेकर आए हूँ आलू और फूल गोबी की एक ऐसी टेस्टे सी रेसिपी जो हम ज्यादा तर शादी और पार्टी में खाना पसंद करते हैं तो बिना देर किया आज की रेसिपी शुरू करते हैं अगर आप चाहें तो आलू और फूल गोबी को डिप फ्राइ कर सकते हैं तो चलिए आज की रेसिपी हम यहां शुरू करते हैं तो इस तरह से हम फूल गोबी को चोटी चोटे टुकडों में काट लेंगे यह देखे ऐसा हमें काट लेना है और धो करके साफ करके ले ले तब तक हम कड़ाई भी गरम कर देते हैं और उसमें हम सिर्फ एक चमच के करीब तेल आड़ करेंगे अच्छी तरह से गरम होने दे और साथ ही में हम इसमें डालेंगे फूल गोबी फूल गोबी को हमें कुछ पांच मिनट के करीब इसमें फ्राई करना है आप डबकर भी फ्राई कर सकते हैं या इस तरह से भी फ्राई कर सकते हैं जब तक हमारी गोबी जो है न वो 50% तक पक जाएगी इसमें फ्राई करते हुए और इसका कलर भी गोल्डेन हो जाएगा तब तो यहां पर देखिए हमारा गोबी अल्मूस्ट फ्राई हो चुका है पांच मिनट के करीब हमें चलाते वे से फ्राई कर लेना है गोबी को आफ अलग सेपरेट कर लेजिए और वापस हम इसी तेल का यूज करेंगे जो थोड़ी सी कड़ाई में हमारा तेल है अगर आपको लगे तो आप इस जगह पे वापस से एक टेबल स्पून के करीब आप इसमें तेल एड़ सकते हैं और हमने आलू को इस तरह से काट लिया है चोटे टुकडों में और आप हम इसे भी फ्राई करेंगे तीन से चार मिनिट में आलू भी हमारा अच्छी तरह से फ्राई होगे गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब तक आप इसे फ्राई कर लेजिए और जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आप इसे सेपरेट कर लेजिए हम उसी कड़ाई का यूज करेंगे और वापस हम इसमें जीरा एड़ कर देंगे अगर आपको तेल डालना है तो इस जगह पे थोड़ा सा और तेल का यूज कर सकते हैं मैंने उसी में थोड़ा सा जीरा डाल दिया है आधा चमज के करीब और साथी में हम तेजपत्ता एड़ कर देंगे तेजपत्ता डालने के साथ आप इसमें प्याज जाल दीजिए एक मीडियम साइज का प्याज मैंने रफली के खड़ गिंगे और में ईपने टोड़ाते हैं बला लाएं करें के सच्छ पूप करके लिएा सब्सक्राइब 3-4 मिन पका लेना है और यहां पियाज तोड़ा ख़ा रचका होगाई यहां प्याज को कर दिया है और यह सम ठंटा कर लेते हैं और अच्छा सा प्योड़ी बना तैयार करते हैं बिल्कुल ऐसा ऐसा हमें प्योड़ी जा तयार कर लेना है इसा घ्राइव कर लिए त्यूड़ी एफिप करेंगे बावडर में नमक के साथ आप इसमें डाल मुर्च यूज़ किया है अगर आप चाहते हैं तो यहां पर कास्मेरी लाल मुर्च भी यूज़ कर सकते हैं जिससे सबजी में कलर और भी अच्छा खिल कराता है तो मैंने यहाँ पर तीकी वाली लाल मिर्च का यूज किया है आधा चमज के करीब हम लाल मिर्च डालेंगे और अब हम इसे मिला लेते हैं तीन से चार मिनट पकने के लिए और चार मिनट के बाद हम इसका धकन अटाएंगे और यहाँ पर देखिए अच्छी तरसे मसाला हमारा पक रहा है तो मीडियम टू स्लू फ्लेम पर हमें गैस को रखना है और दीरे दीरे से इस तरह से फ्राई करते करते पकाना है तो भी हम इ सुखा मसाला फ्राई हो करके तयार हुआ है तो अब आप इसमें डाल दीजिये एक चोटा चमशे करीब घर्म मसाला अच्छी तरह से मिलाने के साथ ही आप इसमें डाल दीजिये आलू और फूलगों भी हमने फ्राई करके रख़ा है वो इसमें हम एड़ कर देते हैं और अ 3-4 चमबच के करीबा पानी डाल दीजिए और फिर मसाले मिलाई तो बराबर से कोटिंग हो जाएगा पूरी सब्जी में और बहुत ही अची तरह से इसे फ्राइ करने ना है कुछ 3-4 मिनिट हम इस तरह से फ्राइ करेंगे मसाले में सब्जियों को डाल करके तो यहां पर हमने थोड़ा सा हरमटर का यूज किया है अगर आप चाहिए तो ज्यादा भी डाल सकते हमने थोड़ा सा हरमटर टाला है तो थोड़ा सा मटर डाल करके आप इसे मिला लीजिए कुछ 2-3 मिनिट आपको फ्राइ करना है इस तरह से ग्यास का फ्लेम मीडियम टू स्लोप पर रखन कीजिए तो हमने एक ग्लास के करीब इसमें पानी डाला है और पानी डाल करके मसालों को बहुत अच्छी से मिला लेना है और फिर हम इसे ढख करके कुछ 3-4 मिनिट के लिए मेडियम तो स्लो फ्लेम पर छोड़ देंगे 5 मिनिट के पार ढटाईए और सबजी हमारी तयार हो करते हैं मैंने यहां पर हलके से तेल में इसको फ्राइ करके बनाया है और बहुत ही जादा मज़े कल लगता है आप इस मैथट से सबजी बनाएंगे बहुत ही टेस्टी बनेगा आप रेसेपी ट्राइब कीजिए और अगर आपको रेसेपी अच्छे लगे तो मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन दबाईए और ऐसी ही टेस्टी रेसेपी के साथ फिर मिलती हूं तब तक अपना ध्यान रखिए बाबाई